NDA की महिला विंग्स पहुंची निर्वाचन आयोग, Tejashwi के खिलाफ FIR करने की कर रही हैं मांग। Tejashwi yadav की सभा में चिराग पासवान को गंदी गंदी गालियां देने का मामला बिहार की राजनीति में तूल पकड़ने लगा है। मुख्य रूप से भाजपा और सहयोगी NDA के सभी महिला नेत्रियों ने भाजपा की प्रदेश प्रवक्ता उषा विद्यार्थी के नेतृत्व में बिहार निर्वाचन विभाग पहुंचकर tejashwi yadav और उनके समर्थकों के खिलाफ FIR करने की मांग कर रही हैं। भाजपा प्रदेश प्रवक्ता उषा विद्यार्थी ने मीडिया से बात करने के दरमियान कहा कि चुनाव अभी शुरुआती फेज में है और इस तरह की गंदी गंदी गालियां माता और बहनों पर दी जा रही हैं। आगे चलकर इसकी पुनरावृत्ति ना हो, इसलिए भाजपा और तमाम सहयोगी पार्टी आज निर्वाचन आयोग पहुंची हैं ताकि जो लोग भी इस तरह का ओछी हरकत कर रहे हैं या फिर उनके समर्थक हो या खुद तेजस्वी प्रसाद यादव, उन पर कड़ी कानून कार्रवाई होनी चाहिए।
मैडम मैडम बोल बा बाद में लीजिएगा ना मैडम फोटो करवा दीजिए।
ओ रुपेंद्र जी।
जमुई की सभा में महिला के बारे में मंच और मंच के नीचे अपशब्द का प्रयोग किया गया, तो ये इस लोकतंत्र में इस तरह की गाली गलौज करने की परंपरा हमारे यहाँ नहीं रही है। और जाति सूचक शब्द का प्रयोग करते हुए, माँ बहन का गाली देते हुए, ये परंपरा का पुनरावृत्ति न हो, इसके लिए हम लोग आज चुनाव आयोग में आए हैं कि इन पर FIR दर्ज हो और उस पर कार्रवाई हो, ताकि अभी तो चुनाव काफ़ी बाकी है, वहाँ किसी प्रकार की जाति सूचक शब्द का प्रयोग नहीं हो, किसी महिलाओं को गाली गलौज नहीं किया जाए। इसके लिए आज हम लोग अपना इंसाफ मांगने आए हैं।
किन पर FIR? किन पर किन पर मांग कर रहे हैं FIR?
जो भी जो आ-, तेजस्वी जी के मन से ये सब हुआ है, तेजस्वी जी के सामने उनके कार्यकर्ताओं के द्वारा हुआ है, उनके नेताओं के द्वारा किया गया, तो उन पर जांच करें, Election Commission देखे और वहाँ का पूरा वीडियो क्लिप देखे कि किसने किया और उस पर केस हो, नहीं हो तो तेजस्वी जी पर केस हो। आखिर उनके सभा में ही इतनी जरूरत हुई ना कि किसी की माँ के बारे में, चिराग पासवान जी के, अ, परिवार के बारे में, माँ के बारे में और गाली गलौज किया गया, तो इसकी पुनरावृत्ति न हो, मैं पुनः इस बात को दोहराती हूँ, इसलिए ऐसे मामले पर FIR दर्ज होनी चाहिए।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।